हेलो दोस्तों, आप सभी लोग हैस्टेच GONDIA Чैनल देख रहे हैं। मैं आपका होस्ट शीव अघेल सर। आज आपको मैं GONDIA के तिरुपतिबाला मन्दिर में गुवाने ले चल रहा हूं। हम तिरुपतिबाला मन्दिर पहुच गया हैं। बहुत ही खुपसूरत, तिरपती बाला मंदिर है, देखिए ये कितने बड़े हनुमान जी है, सरवत्र चारो गृत्रा भारियाली है, घने घने और बड़े मुचे मुचे बुरक्ष हाँ, एकदम कलरफुल मंदिर है, एकदम रंग पिरंगा मंदिर है, एक अन्पति बप्पा का मंदिर दिखाई दे रहा है, अन्पति बप्पा के भी दर्शन करेंगे, सुबह का समय है, सायद लाइट नहीं है, लाइट ना होने के कारण, देखिए, मेजर नहीं हटती, एकदम खूबसूरत है, अभी हम गनपति बप्पा के मंदिर में परविष्ट हो गये हैं, बोलो गनपति बप्पा की जाए, ओम गम गनपते नम्हाद, बहुत ही खूबसूरत गनपति बप्पा मंदिर में विराजमान है, मंदिर के बाहर, पूरी गोलाई में चोटे-चोटे गनपति बप्पा विराजमान है, जो बहुत ही आकरिसक दिखाई देते हैं, देखिए, यह में मंदिर है तिरपति बाला जी का, लाइट ना होने की वज़े से, उजारी जी गठे हैं, ओम वेंकटर स्वेराय नमहाँ, तिरपति बाला जी मंदिर के, बाहें तरफ हनुमान जी का मंदिर है, और दाहिने तरफ माता लक्षमी जी का मंदिर है, यह हनुमान जी के दर्सन हो रहे हैं, यह लश्मी जी का मंदिर है, जो मंदिर के दाहिने तरफ है, में मंदिर के, परिक्रमा करने के बाद, परसाद लेने के बाद, नीचे भगवान विश्मी जी का मंदिर के दाहिने, का मंदिर है, जो बाला जी सवरूप में है, उसके भी दर्सन करेंगे, यहां आने के बाद बहुत ही अच्छा लगता है, देखे, राधा करस्न जी है, और नीचे में सवरूवर है, जिसमें असंक रंग गिरंगी मशलिया है, छोटी साइज में, बड़ी साइज में, पीपल का मंदीर, जिसमें मंदीर हम पहुंच गया है, नीचे, नाग दियोता का मंदीर है, यह नौगरह मंदीर भी दिखाई दी रहा है, इस प्रांगन में है, मैं आप लोगो इसे अनुरोध करूँगा, कि आप ज्यादा संख्या में सब्क्राइब करें, लाइक करें, कमेंड कर हैं, जिससे हमारा हौसला बढ़ता है, हम अच्छे से अच्छी वीडियो आपके लिए लेते आएंगे, लाते रहेंगे, नौगरह मंदीर है, थैंक यू वेरी मच पर वाचिंग, वॉन्डरफुल वीडियो,